हाय फ्रेंड्स, मैं हूं Dhananjay. जैसा कि हम सभी को पता है कि भारत और Pakistan के बीच में संबंध अच्छे नहीं हैं और हम बहुत हद तक कह सकते हैं कि कम से कम आने वाले 10 सालों तक संबंध इतने ही खराब रहेंगे। इसी बीच 4 जून को भारत में लोकसभा चुनाव के रिजल्ट डिक्लेयर होते हैं और तब से ये माना जा रहा कि मिस्टर मोदी भारत के प्रधानमंत्री बनेंगे, यानी कि वो अपने तीसरे टर्म को रिपीट करने वाले हैं। इसी बीच कुछ एक्सेप्शंस के साथ दुनिया भर के तकरीबन सभी लीडर्स ने मिस्टर मोदी को बधाई संदेश भेजा Pakistan के अलावा। ये सब कुछ अच्छे मौके होते हैं जहां पे अगर Pakistan चाहता तो वो भारत के साथ संबंध को अच्छे कर सकता था और भारत आके वो हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स के साथ मिल बैठ के बात करता और कोशिश करता कि जो भी हमारे बीच डिस्प्यूट्स है उसको रिजॉल्व किया जाए। इससे एक ये होता कि Pakistan एटलीस्ट डायरेक्ट कॉन्वर्सेशन में आता भारत के साथ। अब क्योंकि Pakistan मिस्टर मोदी को बधाई संदेश नहीं भेजता है तो इसके पीछे वो अपने कुछ कारण को भी बताता है। जैसे कि आज हम 9 जून को है और आज के दिन ही मिस्टर मोदी तीसरी बार प्रधानमंत्री बनने के लिए जो शपथ ग्रहण होता है वो लेंगे। तो इसी बात का एक्सक्यूज देते हुए Pakistan ये कहता है क्योंकि अब तक मिस्टर मोदी प्रधानमंत्री बने नहीं है इसलिए काफी premature या बचकाना हो जाएगा कि उनको बधाई संदेश भेजा जाए। इसी बीच चाहे कनाडा हो गया, इसराइल हो गया या मालदीव्स हो गया, या तकरीबन हम कह सकते हैं कि सारे देशों ने बढ़ चढ़कर इस अपॉर्चुनिटी का फायदा उठाया और मिस्टर मोदी को बधाई संदेश भेजा। यहाँ से भी हमें एक चीज समझ में आ जाता है कि किस तरीके से Pakistan का जो फॉरेन पॉलिसी है और उसमें जो लोग काम करते हैं या जो पॉलिसीज बनाते हैं वो कितना ज्यादा इनफेक्टिव है। जहां पे चाइना हो गया, यूएस हो गया, कनाडा हो गया, ये सारे देश आपको बधाई संदेश दे रहे हैं, लेकिन वहीं पे Pakistan ये चूज करता है कि वो बधाई संदेश नहीं देगा। अगर इतना ही Pakistan एक मजबूत देश होता तो शायद हमें समझ में आता लॉजिक, लेकिन Pakistan आज के डेट में उस कंडीशन में बिल्कुल भी नहीं है जिस तरीके से Pakistan अपने एटीट्यूड को दिखा रहा। भारत का एक और पड़ोसी मुल्क मालदीव्स बीते कुछ महीनों में जब से मोहम्मद मुइज़्ज़ू मालदीव्स के प्रेसिडेंट बने तब से भारत और मालदीव्स के संबंध खराब हुए, लेकिन समय के साथ मालदीव्स को यह समझ में आ गया कि भारत के साथ संबंध बिगाड़ के मालदीव्स को ही नुकसान होने वाला है। उसके बाद मोर और लेस वो सारे एफर्ट्स को किए गए जिससे कि मालदीव्स और भारत के संबंध अच्छे हो सकते थे या किए जा सकते थे। इसी बीच जब मालदीव्स के कुछ मेंबर ऑफ पार्लियामेंट्स ने पीएम मोदी और भारत के बारे में कुछ आपत्तिजनक कमेंट्स किए थे, तब भी भारत की तरफ से बहुत ही कैलकुलेटेड तरीके से स्टेटमेंट्स को जारी किए गए थे। ये बताता है कि एक रिस्पॉन्सिबल देश किस तरीके से अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी को समझता है और वो अपने शब्दों का चयन बहुत ही सोच समझ के करता है। क्योंकि मोहम्मद मुइज़्ज़ू को चुनाव जितवाने में चाइना का बहुत बड़ा रोल था और उसके बाद चाइना जिस तरीके से मालदीव्स को डोमिनेट करता है या जिस तरीके से चाइना अपने डेट ट्रैप पॉलिसी में फंसाता है, मोर और लेस मालदीव्स को ये बात समझ में आ गई। इसलिए मालदीव्स क्या कर रहा कि वो अपने और भी ऑप्शंस को तलाश रहा जहां पे जो उसके सबसे नजदीकी पड़ोसी है यानी कि भारत, उसके साथ वो अपने संबंध को दोबारा से अच्छे करने का कोशिश कर रहा। तो यहाँ से भी हमें समझ में आता है कि एटलीस्ट शुरुआती कुछ दिनों में मालदीव्स के साथ हमारे भले संबंध खराब हुए, लेकिन मालदीव्स को ये बात समझ में आ गया। सबसे अजीब बात तब लगती है जब Pakistan ये कहता है कि वो अपने पड़ोसी मुल्कों के साथ अपने संबंध को अच्छे करना चाहता है और वो डायलॉग और डिप्लोमेसी का इस्तेमाल करना चाहता है। अगर Pakistan इतना ही सेंसिबल होता तो उसके तकरीबन जितने जो पड़ोसी मुल्क है, खास करके ईरान या भारत, इनके साथ उनके संबंध बेहद अच्छे होते हैं। Pakistan के संबंध चाइना के साथ बीते कुछ दिनों में इसलिए अच्छे हुए क्योंकि चाइना बढ़ चढ़कर Pakistan में इन्वेस्टमेंट कर रहा और इस इन्वेस्टमेंट का जो एक बहुत बड़ा हिस्सा है वो Pakistan के जो लीडर्स हैं उनको जा रहा। कहने का मतलब है कि एज एन कमीशन उनको बेनिफिट हो रहा। और वहीं अगर बात किया जाए ईरान का, तो ईरान के पास दुनिया का चौथा लार्जेस्ट प्रूवन ऑयल रिजर्व है। अगर Pakistan इतना ही सेंसिबल होता तो वो ईरान के साथ अपने दोस्ती को बढ़ाता और कोशिश करता कि वो सस्ते कीमत पे ईरान से तेल खरीद के और भी दुनिया को एक्सपोर्ट करता। लेकिन ये सारी बातें आपको तब समझ में आएंगी जब Pakistan का फॉरेन पॉलिसी इंडिपेंडेंट होता। इसी बीच 2019 में जब गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने आर्टिकल 370 को खत्म कर दिया था, तब से लेकर Pakistan और भारत के बीच में संबंध और भी खराब हो जाते हैं। वहीं अगर बात किया जाए मिस्टर मोदी के ओथ सेरेमनी का, तो भारत ने चुन चुन के उन सारे देशों को इन्विटेशन भेजा है जो हमारे इमीडिएट पड़ोसी हैं। और इसके पीछे का वजह भी बहुत साफ है कि बीते कुछ सालों में चाहे वो मालदीव्स हो गया, चाहे श्रीलंका हो गया, इन सब देशों में चाइना का प्रेजेंस बढ़ा है। तो अगर एज एन कंट्री अगर आपके पड़ोसी मुल्कों के साथ अगर आपके संबंध अच्छे नहीं होते हैं तो ये कहीं ना कहीं आपके फेल्ड फॉरेन पॉलिसी को दर्शाता है। इसी बीच चाहे बांग्लादेश हो गया या श्रीलंका हो गया या नेपाल हो गया, भले इन सब देशों का अगर आप साइज देखेंगे तो वो बेहद छोटा है, लेकिन फिर भी इनका एक अपना ज्योग्राफिकल इंपॉर्टेंस है, जिस बात को भारत बखूबी समझता है और इस चीज के लिए हमें अप्रिशिएट भी करना चाहिए गवर्नमेंट ऑफ इंडिया को। इसी बीच अगर बात किया जाए 2024 के रिजल्ट का, तो जैसा कि हम सभी को पता है कि बीजेपी गवर्नमेंट के पास इतनी पर्याप्त संख्या नहीं है कि वो अपने दम पे सरकार बनाए। इस चीज को अगर आप बहुत ही न्यूट्रल पॉइंट ऑफ व्यू से देखेंगे तो आपको समझ में आएगा कितनी बार ये सही होता है कि पार्टी के पास अगर पूर्ण बहुमत नहीं होती है तो वो अपने कोalitions को साथ लेके चलते हैं और अपनी कोalitions की बात को भी वो सुनते हैं। कुछ ऐसा ही देखा जा रहा है इस बार भी, जैसे कि जनता दल यूनाइटेड ने अग्निवीर स्कीम को खत्म करने या उसको रिव्यू करने के ऊपर वो फोकस किए हैं। तो जब सरकार के पास पूर्ण बहुमत होता है तो सरकार कहीं ना कहीं एक अहंकार में डूब जाते हैं और एज ए रिजल्ट ये होता है कि उनका जो कॉमन सिविलियंस के साथ जो कनेक्शन होता है वो टूट जाता है। और जब आप सरकार बनाते हैं कोalition के साथ मिलके तो वो कहीं ना कहीं चेक एंड बैलेंस का भी रोल प्ले करता है। अब यहाँ मेरा कहने का ये मतलब नहीं है कि मैं रूलिंग गवर्नमेंट को क्रिटिसाइज कर रहा हूँ और अपोजिशन को सपोर्ट कर रहा हूँ। बहुत बार हमें चीज़ों को पॉलिटिक्स से दूर हट के सोचना होता है, हमें गवर्नेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से सोचना होता है, जहां पे हम कोशिश करें कि सभी को इंक्लूड किया जाए पॉलिसी मेकिंग में। तो अगर हम इस वीडियो को कंक्लूड करें तो हमें समझ में आता है कि Pakistan के पास एक बेहतरीन मौका था जहां पे वो इंडिया आ सकते थे और यहाँ के हाई रैंकिंग ऑफिशियल्स या लीडर्स के साथ वो मिल सकते थे और कोशिश कर सकते थे कि भारत के साथ अपने संबंधों को सुधारा जाए। लेकिन Pakistan दिन प्रतिदिन अपने एक एक अपॉर्चुनिटीज को खोता हुआ जा रहा, जिसका खामियाजा किसी और को नहीं बल्कि Pakistan को ही भरना पड़ेगा। I hope that you like the video. अगर फिर भी मुझसे कहीं कोई कमी या कहीं कोई गलती हो गई तो मैं माफी चाहूंगा। मैं चाहूंगा कि आप मुझे ईमेल करके बताएं। See you in the next video. Have a wonderful day. Thank you. Take care. Goodbye.